नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए 100 क्वेश्चंस लेकर आया हूं और ये प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस के मोस्ट रिपीटेड प्रश्नों में से शानदार सिलेक्टेड 100 क्वेश्चन हैं। हर एग्जाम के लिए मास्टर वीडियो है, आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। साइंस के क्वेश्चंस हैं, 100 के 100 इंपॉर्टेंट हैं, तो जरूर याद कर लीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, दांत मुख्य रूप से किस पदार्थ के बने होते हैं? तो यह डेंटाइन के बने होते हैं। किस जंतु की आकृति पैर के चप्पल के समान होती है? तो पैरामीशियम की आकृति पैर की चप्पल के समान होती है। केंचुए में कितनी आंखें होती हैं? तो केंचुए में एक भी आंखें नहीं होती हैं। गाजर किस विटामिन का समृद्ध स्रोत है? तो गाजर विटामिन ए का समृद्ध स्रोत है। निम्न में से किस पदार्थ में प्रोटीन नहीं पाया जाता है? ऑप्शनल क्वेश्चन है, तो चावल में प्रोटीन नहीं पाया जाता है। मानव मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? तो 1350 से 1400 ग्राम प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। रक्त में पाई जाने वाली धातु का नाम क्या है? तो आयरन रक्त में पाया जाता है। किण्वन का उदाहरण क्या हो सकता है? तो दूध का खट्टा होना, खाने की ब्रेड का बनना, गीले आटे का खट्टा होना, ये सभी किण्वन के उदाहरण हैं। निम्न में से कौन सा आहार मानव शरीर में नए ऊतकों की वृद्धि और पोषक तत्वों को प्रदान करता है? तो पनीर, क्योंकि इसमें प्रोटीन होता है। कौन एक उड़ने वाली छिपकली है? तो ड्रैको एक उड़ने वाली छिपकली है। घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? तो किंग कोबरा सही उत्तर हो जाएगा। भारत में पाई जाने वाली सबसे बड़ी मछली कौन सी है? तो व्हेल शार्क प्रश्न का सही उत्तर है। दालें किसका अच्छा स्रोत है? तो दालें प्रोटीन का अच्छा स्रोत है। देसी घी में सुगंध क्यों आती है? तो डाई एसिटिल के कारण देसी घी में सुगंध आती है। इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण अधिक होता है? तो लाल रंग का विक्षेपण अधिक होता है। टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? तो जॉन लॉगी बेयर्ड ने किया था। हीरा चमकदार क्यों दिखाई देता है? तो सामूहिक आंतरिक परावर्तन के कारण यह चमकदार दिखाई देता है। गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या होता है? तो इसमें मीथेन होती है। दूध की शुद्धता मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? तो इसे हम लैक्टोमीटर कहते हैं। पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला धातु तत्व कौन सा है? तो एल्यूमिनियम सही उत्तर हो जाएगा। मोती मुख्य रूप से किस पदार्थ का बना होता है? तो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो ऑक्सीजन सही उत्तर हो जाएगा। किस प्रकार के ऊतक शरीर के सुरक्षा कवच का काम करते हैं? तो एपिथेलियम ऊतक सही उत्तर हो जाएगा। मनुष्य ने सर्वप्रथम किस जंतु को अपना पालतू बनाया था? तो कुत्ता सही उत्तर हो जाएगा। किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया था? तो डेवी सही उत्तर है। सबसे अधिक तीव्रता की ध्वनि कौन उत्पन्न करता है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन के अकॉर्डिंग यहाँ पर आंसर है बाघ, यहाँ पर ऑप्शन रहेगा तो आंसर हो जाएगा। जब ध्वनि तरंग चलती है तो अपने साथ क्या लेकर चलती है? तो ऊर्जा लेकर चलती है। सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है? तो किरीट भाग दिखाई देता है। सूर्य किरण कितने रंग के होते हैं? तो सात रंग प्रश्न का सही उत्तर है।
टाइपराइटर टंकन मशीन के आविष्कारक कौन है? तो शॉल्स प्रश्न का सही उत्तर है। सिरका को लैटिन भाषा में क्या कहते हैं? तो एसिटम कहते हैं। कपड़ों से जंग के धब्बे हटाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो ऑक्सिलिक अम्ल का प्रयोग करते हैं। गन्ने में लाल सड़न रोग किसके कारण उत्पन्न होता है? तो यह कवक के द्वारा उत्पन्न होता है। आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो मैग्नीफेरा इंडिका सही उत्तर है। कॉफी पाउडर के साथ मिलाया जाने वाला चिकोरी चूर्ण कैसे प्राप्त होता है? तो यह जड़ों से प्राप्त होता है। विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? तो आंवला सही उत्तर हो जाएगा। किसके कारण या किसके द्वारा अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया? तो वॉटसन के द्वारा अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया। सौर ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? तो सूर्य से प्राप्त होती है। धूल प्रदूषण रोकने के लिए उपयुक्त वृक्ष कौन सा है? तो नीम सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक कौन है? तो ठंडा पानी सही उत्तर है। निम्नलिखित में से किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया? तो तांबा सही उत्तर हो जाएगा। किसके द्वारा सबसे अधिक ध्वनि प्रदूषण होता है? तो हवाई जहाज से उड़ान भरना सही उत्तर हो जाएगा। प्रकाश के छोटे छोटे कणों से मिलाकर मिलकर जो बनते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो प्रकाश के छोटे छोटे कण जो हैं जिनसे मिलकर प्रकाश बनता है तो वह फोटोन है। अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई देता है? तो यह काला दिखाई देता है। अस्त होते समय सूर्य का रंग कैसा दिखाई देता है? लाल। तो यह प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है। निम्न में से कौन एक कूट फल है? तो सेब एक कूट फल है। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? तो गैलीलियो सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से किसका उपयोग ऊंचाई मापने के लिए करते हैं? तो अल्टीमीटर सही उत्तर है। कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक है? तो चांदी सही उत्तर हो जाएगा। सूर्य में क्या होता है? तो हाइड्रोजन और हीलियम होता है। लाल चींटियों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इनमें फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है। हल्दी के पौधे का खाने योग्य हिस्सा कौन सा है? तो प्रकंद सही उत्तर है। निम्न में से कौन सा रूपांतरित तना है? तो आलू प्रश्न के लिए सही उत्तर है। भोजपत्र कैसे उत्पन्न होता है? तो बैटुला की छाल से भोजपत्र उत्पन्न होता है। क्षोभ मंडल शब्द किस वैज्ञानिक ने सबसे पहले प्रयोग किया था? तो तीसरा द बोर प्रश्न के लिए सही उत्तर है। पृथ्वी के वापस होने वाले सौर विकिरण को क्या कहते हैं? तो पृथ्वी से वापस होने वाला सौर विकिरण पार्थिव विकिरण कहलाता है। सूर्य तब पृथ्वी पर किस प्रकार की तरंगों के रूप में पहुंचता है? तो लघु तरंग के रूप में पहुंचता है। द्वीपों की संख्या सर्वाधिक कहां पर है? तो प्रशांत महासागर में है। जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी लगभग एक ही सरल रेखा में स्थित होते हैं तो उस स्थिति में क्या होता है? तो दैनिक ज्वार की स्थिति होती है। वह सर्वाधिक लवणता वाला सागर कौन सा है? तो यहाँ पर वॉन लेक सर्वाधिक या सर्वाधिक लवणता वाला सागर मृत सागर है। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार की मृदा का निर्माण रेगिस्तानी या उपरेगिस्तानी जलवायु दशाओं के अंतर्गत होता है? तो एरिडोसॉल प्रश्न का सही उत्तर है। जल में पनपने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? तो इन्हें हाइड्रोफाइट्स कहते हैं। मालाबार क्षेत्र में किस प्रकार की वनस्पति मिलती है? तो वर्षावन प्रश्न का सही है उत्तर है। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो रॉन्टजन ने किया था। प्याज और लहसुन में गंध किस प्रकार की उपस्थिति के कारण आता है? तो इसमें पोटेशियम तत्व की उपस्थिति होती है, इसलिए उसमें गंध होती है। आलू किस कुल से संबंधित है? तो यह सोलोनेसी कुल से संबंधित है। दालचीनी पेड़ के किस भाग से प्राप्त होती है? तो यह छाल से प्राप्त होती है। तारपीन का तेल किससे प्राप्त होता है? तो ताड़ के वृक्ष से प्राप्त होता है।
इस सदी के प्रारंभ में हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था? तो राइट ब्रदर्स ने किया था। दक्षिणी गोलार्ध में स्थित सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र कौन सा है? तो न्यू कैसल है। किस प्रकार की जलवायु में पॉटजोल का निर्माण होता है? तो भूमध्य सागरीय प्रश्न, भूमध्य सागरीय प्रश्न का सही उत्तर है। पेट में भोजन को पचाने के लिए किसकी खास आवश्यकता होती है? तो एंजाइम सही उत्तर हो जाएगा। कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? तो हीरा सही उत्तर है। सदिश राशि कौन सी है? तो वेग सदिश राशि है। वाहनों से निकलने वाले प्रदूषित गैस मुख्यतः मोनो कार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड है। पेट्रोलियम से प्राप्त होने वाला मोम कौन सा है? तो पैराफिन मोम है। नींबू खट्टा किस कारण से होता है? तो यह साइट्रिक अम्ल के कारण खट्टा होता है। शराब का निर्माण किस प्रक्रिया के द्वारा होता है? तो किण्वन सही उत्तर है। एक दशमलव पांच मीटर लंबे व्यक्ति को अपना संपूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए आवश्यक दर्पण की न्यूनतम लंबाई क्या होगी? तो पॉइंट सेवन फाइव मीटर होगी। पौधे के किस भाग से कॉफी प्राप्त होती है? तो बीजों से कॉफी प्राप्त होती है। प्रोटीन का सबसे अच्छे स्रोत कौन सा होता है? तो सोयाबीन सही उत्तर है। धान का प्रसिद्ध खैरा रोग किसके कारण होता है? तो विषाणु के कारण होता है। जीवद्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, यह कथन किसने है किया था? तो लैमार्क का कथन है। रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? तो जीरोफाइट्स कहलाते हैं। सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर निम्नलिखित में से किस प्रकार के संचार माध्यम से आती है? तो विकिरण संचार माध्यम से आती है। माइक्रोफोन का आविष्कार किसने किया था? तो ग्राहम बेल ने किया था। मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? तो गैसों के दाब की माप की जाती है। निम्नलिखित में से शुद्ध तत्व कौन सा है? तो सोडियम सही उत्तर है। सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? तो एक्टियोमीटर कहते हैं। हाइड्रोजन का अवशोषण करने वाली धातु कौन सी है? तो पैलेडियम प्रश्न का सही उत्तर है। क्यूरी निम्नलिखित में से किसकी इकाई का नाम है? तो रेडियोधर्मिता की इकाई है। वायु में थोड़ी देर रखने पर किसी धातु के हरे रंग की बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है, वह धातु कौन सी है? तो वह तांबा है। प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो गोल्डस्टीनर ने की थी। नाभिक का द्रव्यमान संख्या क्या होती है? तो नाभिक में न्यूक्लियॉनों की संख्या नाभिक की द्रव्यमान संख्या है। चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए रेडियो आयु अंकन का प्रयोग समस्थानिक जो प्रयोग किया जाता है वह कौन सा है? तो यूरेनियम का प्रयोग करते हैं। आइसोटोन क्या होते हैं? तो समान संख्या में न्यूट्रॉन आइसोटोन कहलाते हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड तथा नाइट्रोजन गैस के मिश्रण को क्या कहते हैं? तो इन्हें हम प्रोड्यूसर गैस कहते हैं। एलपीजी में कौन सी गैस मुख्यतः होती है? तो ब्यूटेन होती है। कपूर को किस विधि के द्वारा शुद्ध करते हैं? तो ऊर्ध्वपातन सही उत्तर है। मेंडलीफ की आवर्त सारणी में तत्वों का वर्गीकरण किसके आधार पर हुआ है? तो परमाणु द्रव्यमान के आधार पर हुआ है। किस खनिज से रेडियम प्राप्त होता है? तो पिच ब्लेंड सही उत्तर हो जाएगा। फोटोग्राफी में उपयोगी तत्व कौन सा है? तो सिल्वर ब्रोमाइड है। वाहनों से निकलने वाला प्रदूषित गैस मुख्यतः कौन सा है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड है। भारत में मीथेन गैस का बड़ा स्रोत क्या है? तो धान के खेत प्रश्न का सही उत्तर है। मानव में यूरिया सबसे अधिक किसमें होता है? तो यह मूत्र में उपस्थित होता है। भोजन का ऊर्जा में परिवर्तन कोशिका के किस भाग में होता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो स्लाइडेन और स्वान ने किया था। यूरेसिल किसमें पाया जाता है? तो आरएनए प्रश्न का सही उत्तर है। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में प्रकाश का स्रोत क्या है? तो इलेक्ट्रॉन किरणें हैं। पेप्टाइड बंड किसके बीच में उपस्थित होती हैं? तो यहाँ अमीनो अम्ल के बीच में उपस्थित होती हैं। प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ होता है? तो राइबोसोम में होता है। ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होते हैं तो एसी वोल्टेज का उपचयन या अपचयन करने के लिए प्रयोग होता है।
कौन सा ऊतक द्वितीयक वृद्धि के लिए जिम्मेदार है? तो कैम्बियम सही उत्तर है। भारत में नॉर्मन बोरलॉग किसके लिए प्रसिद्ध है? तो हरित क्रांति के लिए प्रसिद्ध है। कौन सा ऊतक जल में परिवहन का काम करता है? तो पादपों में जल परिवहन जाइलम ऊतक के द्वारा होता है। कपास के रेशे किस पौधे के भाग से किस भाग से लिए जाते हैं? तो कपास के रेशे पौधों के बीजों पर अधिचर्मी रोम होते हैं। श्वसन मूल किसमें पाई जाती हैं? तो जूसिया प्लांट में श्वसन मूल पाई जाती हैं। चंदन को सामान्यतः क्या माना जाता है? तो आंशिक मूल परजीवी माना जाता है। गन्ना और गेहूं किसके कारण, किसके परा, किसके द्वारा परागकण होता है इनमें? तो गन्ना और गेहूं में हवा द्वारा परागकण होता है। वाष्पोत्सर्जन मापी यंत्र कौन सा है? तो पोटोमीटर है। किस पशु के दूध में सबसे ज्यादा प्रोटीन होता है? तो भेड़ सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए 100 क्वेश्चन मैंने कितनी स्पीड में कंप्लीट करा दिया। अगर आप इसी प्रकार की सीरीज चाहते हैं तो डेली हमारे चैनल से जुड़ें। डेली वीडियो अपलोड होता है 10 बजे। आप अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिए, कमेंट करके बताइए कैसे लगा वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।